दिडोरी के कबीर कुटी में पानका समाच की बैठक का आयुजन किया गया बैठक में मंजला दिडोरी शेहडोल जिला सहित आसपास के शेत्रों के पनका समाच के लोग शामिल हुए पनका समाज के पताधिकारी और समाज के लोगों ने मिलकर आगामी विधानसवा चुनाव को लेकर रन्नीती बनाई है पनका समाज का कहना है कि आज दिन तक आठ जिलों में समाज के लोगों को आदिवासी का दर्जा दिया गया है लेकिन बाकी जिलों में रहने वाले समाज के लोगों को आदिवासी का दर्जा नहीं देकर OBC वर्ग में रखा गया है जिसको लेकर पनका समाज में आक्रोश व्याप्त है जिसके चलते पनका समाज ने आगामी विधान सभा चुनाव में भाजपा और कॉंग्रेस पार्टी का समर्थन ना करते हुए उनके पक्ष में वोट नहीं डालने का निड़ने लिया दरसल मुख्यमंतरी शिवरास सिंग चौहान की जन आशिरवाद यात्रा के दौरान पनका समाज के प्रतिनदी मंडल ने सीएम को ग्यापन सौपा था जिसमें पनका समाज ने शेत्री बंधन समाप्त कर उन्हें अनुसूचित जन जाती में शामिल करने की मांग की थी जिसमें पनका समाज ने शेत्री बंधन समाप्त कर उन्हें अनुसूचित जन जाती में शामिल करने की मांग की थी जो पूरी नहीं हो सकी वहीं समाज ने ये भी निर्णे लिया है कि चुनाफ के पहले किसी अन्य वर्ग जो आदिवासी वर्ग से हैं उसे समर्थन दे कर अपना उमीदवार बना कर चुनाफ लड़ेंगे इसके लिए पनका समाज आगामी दिनों में अलग-अलग जिलों में बैटकर समाज को एक जुट करने में जुट किया है भाजपा और कॉंग्रेस पार्टी पर आरोप लगते हुए कहा कि दोनों पार्टी ने हमारा सोशन किया है जिसके चलते हमारा समाज आगे नहीं बढ़ सका है